आप जब Loan Apply करना चाहते हो, किसी भी ऐप से आप Loan Apply करना चाहते हो, लेकिन आपको सबसे पहले पाँच चीज़ों को आपको ध्यान रखना है, तभी जाके इन फ्यूचर आपको कुछ भी परेशानी ना हो। इन पाँच चीज़ों को क्योंकि आपको ध्यान रखना है, क्योंकि देखिए बहुत सारा प्रॉब्लम हो रहा है, बहुत सारा केस भी हो रहा है, आपको यूट्यूब में आपको पता चलेगा। आपको जब पेमेंट नहीं कर पा रहे हो, कुछ प्रॉब्लम आगे हो सकती है, या Loan Apply करते हो या Loan सारा पेमेंट कर देते हो, कुछ भी आपका Loan क्लोज नहीं हो रहा है। इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको पाँच चीज़ों को ध्यान रखना है, क्योंकि आगे आपको इन केसेस आपको कुछ भी प्रॉब्लम ना हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो चला तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपको प्ले स्टोर में बहुत सारा ऐप मिल जाएगा, Loan app बहुत सारा ऐप है, आपको उसके अंदर से आपको चूज करना है। जैसे आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, N B F C finance bank app को चुनना है। जैसे आपको फ्रॉड ऐप में जाना नहीं है, क्योंकि देखिए उसमें आपको बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। सात दिन का वजह से Loan आपको मिलेगी, रिपेमेंट उसका डबल करना पड़ेगा। सबसे पहला पॉइंट है आपको N B F C finance bank जो रजिस्टर्ड है उसी ऐप में आपको Loan Apply करना है। पहला तो पॉइंट ये हो गया। दूसरा पॉइंट क्या है कि आपको देखिए उसी ऐप में जब आप Loan Apply करते हो, जिस देखिए आपको पहले भी Loan Apply किए होंगे, आप ट्राई किए होंगे, देखिए आप जिस ऐप को डाउनलोड करेंगे, डाउनलोड करने के जैसे उसमें लॉगिन करेंगे, आपको फ़ोन नंबर डालना है, लोकेशन जाएगा, आपका फ़ोन का डिटेल्स जाएगा। दूसरा तीसरा जो है आपका जो भी कंटैक्ट लिस्ट होगा, आपको फ़ोन नंबर वगैरह उन लोग ले लेते हैं, ठीक है। आपको ध्यान रखना है, Loan जब आप लेते हो, आपको रिपेमेंट तो कर, कर लेते हो, आपका किसी भी वजह से आपका एक भी ई एम आई या दो ई एम आई मिस हो जाता है, तो उन लोग क्या करते हैं, जो भी आपका कंटैक्ट लिस्ट होगा आपके नंबर में कॉल करेंगे, आपका कॉल आपका स्विच ऑफ हो गया, कॉल रिसीव नहीं करते हो, फ़ोन कट कर देते हो या रिजेक्ट में डाल देते हो। उन लोग क्या कहते हैं, आपका जो भी कंटैक्ट लिस्ट होगा, आपको फ़ोन नंबर तो उन लोग लिए होंगे पहले अप्लाई जब करते हो, उसमें आपको कॉल करना चालू कर देते हैं। कैसे कॉल करेंगे, आपको उसका फैमिली नंबर देखेंगे, जो भी फादर होगा, मदर होगा, सिस्टर ब्रदर, उसमें आपको कॉल करेंगे, व्हाट्सएप में मैसेज भी भेजना स्टार्ट करेंगे। इसलिए मैं बोल रहा हूँ जब आप Loan करना चाहते हो, सेकेंड पॉइंट आपको क्या है, आपका जो भी कंटैक्ट लिस्ट है उसमें आपका जो भी फैमिली नंबर होगा उसमें नंबर आपको डिलीट कर सकते हो या दूसरे नाम से सेव कर सकते हो, क्योंकि आपके नंबर में आप देखिए 400-500 कंटैक्ट लिस्ट होगा, उसके अंदर से फादर मदर इजीली नाम होगा तो इजीली ढूंढ सकते हैं, ठीक है। आपको उसका अलग नाम से सेव कर सकते हैं या डिलीट भी कर सकते हैं। पेपर में आप लिख सकते हो कि फादर घर का नंबर जो है आप नंबर अलग से डायरी आप किसी फ़ोन में रख सकते हो, ठीक है। मेरे कहने का मतलब Loan जब लेते लेने से पहले इन चीज़ों में ध्यान रखना है। सेकंड पॉइंट तो ये हो गया। तीसरे नंबर पे आती है, देखिए आपको जब Loan Apply करते हो किसी भी ऐप से, प्ले स्टोर में एनबीएफसी फाइनेंस बैंक से आप जो, जो भी रजिस्टर्ड ऐप है उस पर आप जब Loan Apply करते हो, उसमें देखिए आपको अलग अलग इंटरेस्ट रेट होगा। मुझे अलग इंटरेस्ट रेट मिला होगा, आपको अलग मिलेगा इंटरेस्ट। देखिए आपको सबको ट्राई करना है आपका कितना इंटरेस्ट मिल रहा है, आपको चार्जेस आपको जो भी loan अप्रूवल मिला है कितने इंटरेस्ट के साथ मिला है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना है, क्योंकि हर समय अलग अलग होती है, कोई फिक्स नहीं है, ठीक है, सब हर समय अलग अलग होती है। एक ऐप में अलग अलग देखिए, मैं आपको एक ऐप में दिखाऊंगा, मैंने अप्लाई किया उसमें इंटरेस्ट अलग होगा, आप अप्लाई करोगे आपका भी अलग हो सकता है। आपको ये तीसरा पॉइंट ध्यान रखना है। चौथे नंबर पे आती है, देखिए आपको जब Loan Apply कर लेते हो आपका दस हज़ार अमाउंट अप्रूवल मिला है, उसमें देखना है कि आपको बैंक अकाउंट में कितना मिलेगी। मैं कहने का मतलब है कि दस हज़ार आपको loan अप्रूवल मिला है, जब उसको ट्रांसफ़र करना चाहते हो, ठीक है, विड्रॉल करना चाहते हो, आपको बैंक अकाउंट में कितना मिलेगी, जो भी आपको प्रोसेसिंग फीस चार्ज है, जीएसटी चार्जेस है, उसमें आपको देखना है कितना चार्ज कट के अपने बैंक अकाउंट में मोटा टोटल अमाउंट कितना मिलेगी। आपको दस हज़ार अमाउंट मिला है, आपको चार्जेस कर जाएगा, आपको सात हज़ार या छः हज़ार मिलेगी तो, तो बहुत लॉस है, आपको बहुत सारा ऐप मिलेगा, ट्राई कर सकते हो। आपको कितना चार्जेस और प्रोसेसिंग फीस जीएसटी चार्जेस cut के आपको बैंक अकाउंट में कितना मिलेगी, ये मेन पॉइंट है, क्योंकि इसको ध्यान रखना है। क्योंकि आपको अभी देखिए दस हज़ार loan अप्रूवल मिल गया, उसको विड्रॉल किया, आपको सात हज़ार या छः हज़ार पाँच सौ मिला, आपको पेमेंट करना पड़ेगा उसके ज़्यादा, दस हज़ार आपको बिल्कुल नहीं, दस हज़ार से दो हज़ार तीन हज़ार ज़्यादा भी पे करोगे तो बहुत ही नुकसान हो गया। आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना है। बहुत सारा ऐप एनबीएफसी बैंक इस तरह से आपको फ्रॉड कर रही है, आपको ध्यान रखना है। ध्यान के आपको विड्रॉल करने के पहले आपको देखना है कि इतना प्रोसेसिंग फीस और जीएसटी चार्जेस लग के बैंक अकाउंट में कितना मिला। पांच नंबर पे, लास्ट नंबर पे आप ये आती है, देखिए जो भी Loan app है अपने फाइनल आपको अप्रूवल मिल गया दस हज़ार या बीस हज़ार, आपको विड्रॉल आप जितना चार्जेस कटने के बाद बैंक अकाउंट मिल गया, ठीक है। आपको देखिए दूसरा जो ऑप्शन आता है रिपेमेंट आपको कितना पड़ेगा। आपको मान लो कि आपने loan विड्रॉल कर चुके हो, रिपेमेंट आपको कितना देना पड़ेगा। आपने दस हज़ार विड्रॉल किया, दस हज़ार loan लिए हो, उससे आपको जितना बैंक अकाउंट मिला, मान लो कि सात हज़ार मिला या आठ हज़ार आपको बैंक अकाउंट मिला, रिपेमेंट आपको कितना करना है, बारह हज़ार या तेरह हज़ार, उसमें आपको चेक करना है क्योंकि ज़्यादा तो नहीं है। क्योंकि आपको देखिए हर ऐप में देखिए दस हज़ार आप जब लेते हो छः महीने के अंदर, छः महीने मिनिमम जो सिक्स मंथ का ई एम आई बनेगी, तो आपको बारह हज़ार या ग्यारह हज़ार पाँच सौ, बारह हज़ार या पाँच सौ के अंदर आपको पेमेंट करना पड़ेगा। हर महीने ई एम आई में कैलकुलेट करके देख सकते हो। ऐसा नहीं है आपको पंद्रह हज़ार या तेरह हज़ार चौदह हज़ार आपको पेमेंट करना पड़ेगा। आप कैलकुलेट कर सकते हो हर ई एम आई में कितना दे के आप टोटल कैलकुलेट कर सकते हो कितना आप पेमेंट करके फुल पेमेंट कितना कर रहे हो, ये भी देखना है। क्योंकि एन बी एफ सी बैंक जो है आरबीआई से तो रजिस्टर्ड है, लेकिन इतना प्रोसेसिंग फीस जीएसटी ऐसा काट कूट के आपको ले लेती है और पेमेंट करने के टाइम में भी इतना चार्जेस लेती है। और एक चीज़ ध्यान रखना है कि आपको जब एक भी ईएमआई मिस होती है, पेनल्टी चार्जेस कितना देना पड़ रहा है, लेट फीस कितना है, एक दिन का लेट फीस चार्जेस कितना है, सारा डिटेल्स देख लेना है टर्म एंड कंडीशन में जो भी आपसे अप्लाई करते हो loan, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। जो भी आपका loan का प्रॉब्लम है कमेंट कर सकते हो, मैं कमेंट का आंसर दे दूंगा। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.